तो भाई कायदे से जो काम किसी मल्टी मिलियन बिलियन ट्रिलियन वाले यूनिवर्स को करना चाहिए, वो कर रहा है अपना देसी हॉरर कॉमेडी यूनिवर्स। स्त्री से पब्लिक को पागल बनाया, फिर भेड़िया से इतने कम बजट में टॉप क्वालिटी का सिनेमा दिखाया, फिर stree 2 से छप्पड़ फाड़ के पैसा कमाया। और इससे पहले कि किसी की बुरी नजर लग जाए, ठीक एक साल पहले अगली दिवाली माने 2025 की डेट को लॉक करके अपना नया प्रोजेक्ट अनाउंस कर दिया। कितना अरेंज तरीके से काम करते हैं। maddock films में हमेशा बोलती हूँ, ये लोग पिक्चर नहीं बनाते, आविष्कार करते हैं, जिसको बाकी फिल्म मेकर्स बाद में कॉपी करके पैसा कमाने का शॉर्टकट ढूंढते हैं। thama ये नई फिल्म अनाउंस हो गई है, जिसमें साफ साफ वार्निंग भी दी गई है कि मामला खूनम खून होने वाला है, लव स्टोरी विद बहुत सारा लाल खून। Ayushmann Khurrana वैम्पायर बनने वाले हैं, बड़े बड़े दांत वाला कैरेक्टर, जैसे हॉलीवुड की मूवी ड्रैकुला में देखा होगा, उसका देसी वर्जन। तो भाई मैडम रश्मिका फ्रॉम एनिमल सीधा दूसरे जानवर के प्यार में पड़ने वाली हैं और इस कॉमेडी हॉरर को ट्रेजेडी में बदलने जा रही हैं। बट मैं सबसे ज्यादा एक्साइटेड हूँ उस चीज को लेकर जो एक्चुअली इस टीजर में छुपाई गई है, या फिर बोलूँ छुपाया गया है। कौन, थोड़ी देर में बताऊंगी। वैसे एक मजेदार रोमांटिक सॉन्ग और स्क्रीन पे भूतिया फिल्म का अनाउंसमेंट, वो पुराने अच्छे दिन याद आ गए ना, जब हॉरर मूवीज का म्यूजिक एल्बम इमरान हाशमी के गाने वाओ, राज 1920, महेश भट्ट, विक्रम भट्ट का सिनेमा जिसको सुनकर बचपन निकला है हम सबका, thama के अनाउंसमेंट ने वो फील वापस ला दिया है। पहले ही पता था मुझे maddock वाले stree 2 के बाद कुछ अनाउंस करेंगे तो वो एक परसेंट भी मामूली तो नहीं होने वाला, सबके होश उड़ा के रख देंगे। और देखो बिना किसी एक्टर का चेहरा दिखाए, बिना किसी फर्स्ट लुक या फिर हाई फाई कास्ट के भी कितना ज्यादा हाइप बना दिया है 40 सेकंड के वीडियो से। बॉलीवुड वाले यही नहीं समझते हैं, आप चाहे पूरी फिल्म इंडस्ट्री को एक साथ किसी फिल्म में लेकर आ जाओ, पूरे 5 मिनट की शॉर्ट फिल्म यूट्यूब पर रिलीज क्यों ना कर दो, लेकिन जो हाइप एक ओरिजिनल नई चीज को देखने से फील होता है उसका कंपैरिजन बजट, पैसा, कास्टिंग, कैमियो इन सबसे नहीं हो सकता बॉस। बस तो कैमियो से याद आया, इस टीजर में आपको सिर्फ आयुष्मान रश्मिका की लव स्टोरी का हिंट मिला है, बैकग्राउंड में सॉन्ग भी दिल पे हिट कर रहा है। प्लस फिल्म में नेगेटिव रोल नवाज सर प्ले कर रहे हैं, जो थोड़ा बहुत किक में उनके मौत को छूकर वापस आने वाले कैरेक्टर जैसा डेविल हो सकता है। और Paresh Rawal सर फिल्म में है, माने पंकज त्रिपाठी जैसा कॉमेडी ह्यूमर लेकर आना इनकी जिम्मेदारी होगी, और क्या पता वैम्पायर का इलाज इनके दिमाग से ही निकले। बट वो चीज़ जो टीजर में नहीं दिखाई है वो खुद varun dhawan है, जो 101% इस फिल्म का ना सिर्फ पार्ट होने वाले हैं बल्कि पूरे यूनिवर्स को बदलने वाले हैं। stree 2 में याद है वरुण का कैमियो अचानक से आया, उसके एक्साइटमेंट में लोगों ने बहुत ज़रूरी डायलॉग इग्नोर कर दिया, जिसमें साफ बोला था उन्होंने, दिल्ली में कोई खतरनाक प्राणी आया है जो अपने दोनों दांत गले में घुसाकर लोगों का खून चूस रहा है, उसको रोकने के लिए भेड़िया को बाहर आना पड़ेगा। और बहुत ज़रा सा गूगल पे रिसर्च करोगे तो एक थ्योरी पढ़ने को मिलती है कि वैम्पायर और वेयरवुल्फ दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन होते हैं। क्या पता कुछ ऐसा कलेश हो जाए कि वैम्पायर की प्रेमिका रश्मिका की जान भेड़िया की वजह से चली जाए और ये love story bloody story rivalry बन जाए। इसी सेम कॉन्सेप्ट पे ट्वाइलाइट सीरीज को भी क्रिएट किया गया था, कितनी फेमस बुक्स लिखी गई हैं, बस आप समझ लो thama मिनी ट्वाइलाइट होने वाली है। बट इस फिल्म को सच में एक्साइटिंग बनाएगा varun dhawan वर्सेस Ayushmann Khurrana का ब्लडी फेस ऑफ, जिसमें दिल माने रियल दिल की चीरफाड़ होने वाली है। और हाँ, thama के तुरंत बाद जो नेक्स्ट फिल्म आएगी वो bhediya 2 होगी। प्लस बेस्ट न्यूज ये कि फिल्म शायद दिसंबर 25 क्रिसमस पर रिलीज भी हो जाएगी।
bhediya 2 में फिर से आयुष्मान एज वैम्पायर आएंगे, जिनकी कहानी ऑलरेडी thama में हमें दिखाई जा चुकी होगी, तो सोच लो दिसंबर में दिमाग कितना हाइप्ड होगा। प्लस एक कमाल की बात बताऊं, भेड़िया की एंडिंग में कृति सेनन वाले कैरेक्टर को पहाड़ से गिरा के उनको गायब कर दिया था, मरता हुआ नहीं दिखाया था। और अब चूंकि यूनिवर्स में वैम्पायर एंट्री मार रहा है, हो सकता है किसी तरीके से कृति वाले कैरेक्टर को आयुष्मान ने जिंदा भी कर लिया हो। सुपर पावर्स होती हैं इन वैम्पायर्स के पास। वैसे अब तो स्त्री से भेड़िया की मुलाकात भी हो चुकी है, क्या पता मैडम श्रद्धा और उनकी जादुई चोटी भी thama bhediya 2 किसी फिल्म में सरप्राइज बन के आ जाए। ऑनेस्ट रिएक्शन इस अनाउंसमेंट वीडियो को मेरी तरफ से ये सल्यूट है बॉस, कम बजट में ऐसा कंटेंट लेकर आना जिसकी पब्लिसिटी खुद ऑडियंस करे। बस यही तो चाहिए बॉलीवुड को। बिना किसी शक दिवाली 2025 पे thama का हाइप ऐसा होगा कि उसके सामने क्लैश करने से पूरा इंडियन सिनेमा डरेगा, गारंटी। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपके इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.